Hello friends, Welcome to my channel friends आज मैं आपको हाथ पेरों की जम्मि गंदिगी ना उसको निकालने का तरीका बताऊंगी तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ मैं मैंने कोल गेट लिया है आपको अपने हाथ पेरों कोँ गेट से साफ करना है और यहां पर एक brush लिया है, brush आपको कोई भी बेकार जो brush है आप ले सकते हैं तो थोड़ा सा डिप कीजिए पानी पर और इस थरीके से आपको इस थरीके से brush करना है, ठीक है? मैं आपको रिजर्ट पर भी बताऊंगी कि कैसे आप अपने हाथ पैरों को कोल गेट की मदद से गोरा कर सकते हैं और इससे आपको कोई भी साइड एफेक्ट नहीं होगा ना ही आपको कुछ होगा इवन आपकी से जो स्किन तोन है एक से दो गुना जादा बढ़ जाएगी न आप इस तरीके से मसाज कर सकते हैं तो आपको मैं लायब रिजर्ट रिखाहाऊंगी तो आपको इस तरीके से ही रब करना है चीक है अब मैं आपको वाश कर करके बताती हूँ में यह कैसा होगा इसको ऐसे साफ करूगी मैं आप खुद देखना कितना अच्छा result आपको मिल तक मेर्म चेसरी पैनि जिस्का एगा इसको पानी से आप जाखंगा रिख नेकिजका है। आपको साफ करके निपने देक्छा करते है। अपर देखते हैं, यह आपज आप थी तक मेर्म शावी ने राप好कर पैन देख ली हो Ve और अगर आपके पास कोई भी मॉस्चराइजिंग क्रीम हो आपको लगाना है तो देख सकते हैं यह एक पंप अलोवेरा जैल लिया है बिल्कुल जरासा सा और अपने याप पर अपने याप इस थरीके से कोलगेट लगाएं और ब्रश करें तो आप कोई भी मॉस्चराइजर क्रीम हो या पर अलोवेरा जैलो उसकी मसाज कर लीजे अब आप देखिए मेरी स्केन आपको बिल्कुल कुछ नहीं होगा कोई भी साइड एफेक्ट नहीं होगा बस आपको यह जो कोलगेट अपने फेस पर कभी भी भी ट्राय नहीं करना है आप यह जो कोलगेट आपने हा सब्सक्राइब करना ना भूलें सो फ्रेंच आज के लिए बैबै थैंक्यू